नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे गद्य काव्य की विशेषताएँ, ठीक है ना? गद्य काव्य किसे कहते हैं, इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, परंतु आज हम इस वीडियो में जानेंगे गद्य काव्य की विशेषताएँ। इससे संबंधित प्रश्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में तथा मध्य प्रदेश की लोकल तथा बोर्ड परीक्षाओं में पूछा जाता है, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए तथा सुनिए। तो गद्य काव्य की प्रमुख विशेषताओं में से पहली विशेषता है भावात्मक। भावात्मक यानी कि आप समझ गए होंगे, जब भाव है तो काय से निकलेंगे? ये हमारे हृदय से निकलेंगे। काय से निकलेंगे? हमारे हृदय से निकलेंगे। तो देखिए, भावना की गहनता ही इस रचना का स्रोत है, ठीक है? यानी कि भावना की गहनता मतलब गहराई, ठीक है ना? इस हृदय की गहराई को कोई नाप सका है क्या दोस्तों? नहीं नाप सका। तो हृदय की गहराई ही इस रचना का झरना है, स्रोत है, ठीक है ना? अनुभूति की प्रबलता से प्रेरित लेखक ही सफल गद्य काव्यकार हो सकते हैं। यानी कि दोस्तों, जैसे कि सीता है, जैसे राम है, जैसे यशोधरा है, जैसे उर्मिला है, उनकी वेदना, उनकी करुणा को हमें आत्मसात करना होता है पहले, ठीक है ना? उनकी अनुभूति यानी कि उनकी संगत करनी पड़ती है हमें, ठीक है? उनकी अनुभूति, उनकी संगत हमें करनी पड़ती है। तो अनुभूति की प्रबलता से ही प्रेरित लेखक ही सफल गद्य काव्यकार हो सकते हैं, ठीक है ना? जैसे आप द्रौपदी की वेदना को समझोगे, ठीक है, तभी आप सफल गद्यकार बन सकोगे। यदि आप उर्मिला यानी लक्ष्मण जी की जो पत्नी थी उर्मिला, ठीक है ना, उनको समझ सकोगे, उनके हृदय की गहराई को नाप सकोगे, तभी आप गद्य काव्य के सफल लेखक बन सकते हैं। मध्य प्रदेश में जो राई नृत्य होता है, होता है कि नहीं होता है? राई नृत्य जो उसका प्रमुख नृत्य है मध्य प्रदेश का, तो उन राइयों की वेदना को जब आप समझ सकोगे, ठीक है, तो ही आप सफल गद्य काव्य लिख सकते हैं। कृष्ण के एकांत जीवन को जब आप आत्मसात करोगे, हृदय में उतारोगे, तभी आप गद्य काव्य लेखक बन सकते हैं। समझ में आया? दूसरा है प्रवाह पूर्णता। प्रवाह पूर्णता मतलब इसमें एक धारा प्रवाह होती है। गद्य काव्य में कविता किसी प्रवाह पूर्ण अपेक्षित है। यह प्रवाह, प्रवाहात्मकता भाव तथा भाषा दोनों में ही होती है दोस्तों, ठीक है ना? यानी कि जो गद्य काव्य है इसमें कविता की सी ही प्रवाह पूर्णता होती है, ठीक है ना? यह प्रवाह यानी कि यह बहाव, यह बहाव भाव तथा भाषा दोनों में ही होती है। जब इसमें हम देखेंगे भाषा तथा इसका भाव हम समझेंगे तो इसमें प्रवाह पूर्णता दिखाई देती है। जैसे कविता चलती है ना, एक राग में चलती है कविता, क्या चलती है? एक राग में चलती है, एक लय में चलती है, सुर में चलती है। इसी प्रकार गद्य काव्य में भी प्रवाह पूर्ण होता है।
फिर है लयात्मकता, गद्य युक्त होती है, ठीक है ना? जो लय होता है इसमें वो कैसा होता है? गद्य युक्त होता है। फिर है सघनता सघनता मतलब घनत्व। इसमें लेखक की तन्मयता तथा भाव सघनता के सर्वत्र दर्शन होते हैं। जो दोस्तों गद्य काव्य है, इसमें सघनता होती है तो सघनता में क्या होता है? इसमें लेखक की तन्मयता तथा भाव सघनता के सर्वत्र दर्शन होते हैं। इसमें एक तरह से लेखक के ही भाव होते हैं दोस्तों। इसके अतिरिक्त गद्य काव्य में व्यक्त अनुभूति विचारों से युक्त होती है। जो आपके विचार होते हैं, वो ही आप गद्य काव्य में लिखते हो, परंतु भाव प्रधान विचार, भाव प्रधान विचार ही गद्य काव्य की मुख्य आत्मा है, क्योंकि भाव कहाँ से निकलते हैं? हृदय से। ये भाव कहाँ टकराते हैं? हमारे मस्तिष्क में टकराते हैं गोल गोल घूमते हैं, और फिर यही भाव प्रधान विचार गद्य काव्य बन जाते हैं। जैसे आप पढ़िएगा यशोधरा, ठीक है ना, इतना अच्छा गद्य काव्य लिखा है, इतना उम्दा, इतना उत्तम गद्य काव्य लिखा है कि आप जब पढ़ोगे तो आपके मस्तिष्क के तार हिल जाएँगे। और किसने लिखा है? डॉक्टर रघुवीर सिंह जी ने लिखा है, ठीक है ना। यशोधरा पाठ है जो लिखा है डॉक्टर रघुवीर सिंह ने, जो गद्य काव्य का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है, ठीक है ना। धन्यवाद।